हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। आज मैं फिर से आपके लिए बहुत अच्छी एक वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। मैं आपको बताना चाहूँगी कि जैसा कि आप सभी को पता है कि 22 जनवरी को श्री हमारे प्रभु श्री रामलला जी की जो है प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और उसका जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट भी हो गया है और मोदी जी इस प्रोसीजर को स्टार्ट कर चुके हैं। तो मैं अब आपको बताऊंगी जो उस निमंत्रण के लिए जो सभी के घर में निमंत्रण के जो अक्षत के चावल आए हैं, अब सभी के मन में सवाल है कि उनका क्या करना है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करें। निमंत्रण में जो अक्षत से जो चावल आए हैं उनको एक साफ़ कटोरी में आपको साबुत चावल लेने हैं और उसमें वो अक्षत के चावल मिलाने हैं। और जो कटोरी के चावल में उन्हें मिक्स करने के बाद उन चावलों को आपको चार हिस्सों में बांट लेना है। और जो पहला हिस्सा उसमें दो लौंग मिलाकर एक पीले साफ रंग के कपड़े में बांधकर एक पोटली बना लें, उसे अपने घर की तिजोरी में रख दें। इससे क्या है, आपके घर पर कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होगी। हमेशा एक लाभ के आपको एक उम्मीद रहेगी कि हाँ हमारे साथ कोई है। दूसरे हिस्से में भी सेम यही प्रोसेस कर, करना है, यही प्रोसेस करना है कि चावल में दो लौंग डालकर पोटली बना ले लें। इसे आप अपनी दुकान, अपने ऑफिस या फिर आपका कोई जैसे मंदिर है, ऑफिस में जैसे मंदिर बना लेते हैं ना अपने कार्यालय में, शॉप में, तो उन उस मंदिर में रख देने हैं। इससे आपके व्यापार में जो है तरक्की की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। और तीसरे हिस्से को अपने घर के एक मंदिर के एक डब्बे में रखना है। और जब भी आपका कोई भी शुभ काम हो घर में, कोई भी, तो उन अक्षतों को रोली में मिलाकर आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी काफ़ी शुभ माना जाता है। और चौथे हिस्से का उपयोग आपको करना है, 22 जनवरी को प्रभु श्री राम आ रहे हैं तो उनके भोग के लिए आपको खीर बनाने में इस्तेमाल करना है। विद्वानों का ये कहना है कि जितना आप उस खीर को प्रसाद के रूप में बांटेंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा और आप पर हमेशा प्रभु श्री राम की कृपा बनी रहेगी। तो एक बार ज़ोर से कमेंट बॉक्स में जयकारा लगा दीजिए जय श्री राम का। और मैं आपको इतना आगे बताऊंगी कि 22 जनवरी को आपको करना क्या है। देखिए, 500 सालों के इंतज़ार के बाद अब आप पहली ऐसी जनरेशन हो जिसको ये मौका मिल रहा है कि देश में दोबारा से दिवाली मनाने का। सेम वही प्रोसेस करना है जो आप दिवाली पे करते हो, अपने घर को सजाना है, नए नए वस्त्र पहनने, रंगोली बनानी है, घर को डेकोरेट करना है। और जैसा कि मोदी जी ने कहा है कि हनुमान चालीसा का पाठ करना है। घर पे नहीं कर सकते तो अपने आसपास के मंदिरों में जा सकते हैं, वहाँ पर आप हनुमान चालीसा का पाठ करें, भजन कीर्तन करें, जितना हो सके प्रभु श्री राम का नाम का जाप करें ताकि उनकी कृपा आप पर बनी रहे। धन्यवाद। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं और जय श्री राम ज़रूर लिखें। धन्यवाद।
युग राम राज का आ गया।